प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग क्लास इलेवेंथ की बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, एनसीईआरटी बुक को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें आज की जो टॉपिक है वो है Texonomic categories. यानी यहाँ पे आज हम लोग Texonomic categories के बारे में डिस्कस करेंगे। यह हमारे टीजीटी और नीट के सभी कोर्सेज में दिया गया और इलेवेंथ के स्टूडेंट के तो कोर्स में ऑलरेडी अवेलेबल है। तो एक एक करके समस्त टॉपिक को हम लोग डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Classification is not a single step process. जैसा कि मैंने इसके पहले आपसे बताया था क्या करना है, जब हम ऑर्गेनिज्म को देखते हैं सबसे पहले उसे आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उसका नामनक्लेचर करते हैं, हमने कल आपको बताया था। उसके बाद उसको हम क्या करते हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर के हिसाब से क्लासीफाई करते हैं और जब उनका ग्रुप बना लेते हैं तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं। इतनी टॉपिक हम लोगों ने इसके पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी कर लिए हैं, ठीक है। आज की जो टॉपिक है वो Texonomic categories से, और यहाँ पे एक एक करके हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे, देखते हैं। Classification is not a single step process. कह रहा क्लासिफिकेशन एक स्टेप प्रोसेस नहीं है, but involves hierarchy of the step in which each step represented a rank और कैटेगरी। कह रहा है कि इसमें कई स्टेप आते हैं, हेरेर्ची होते हैं, कई स्टेप होते हैं जो अलग अलग रैंक को अलग अलग कैटेगरी कैटेगरी को क्या करते हैं, शो करते हैं या एक रिप्रेजेंट करते हैं, अपने आप को शो करते हैं। एक एक क्या करते हैं, कैटेगरीज को या रैंक को शो करते हैं, ठीक है। कई स्टेप होते हैं, उन स्टेप के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Since the categories is a part of overall taxonomic arrangement it is called taxonomic category. कह रहा है क्योंकि जो Texonomic कैटेगरी होती है यह एक पार्ट होता है ओवरऑल Texonomic अरेंजमेंट का, इसलिए इसे Texonomic categories भी कह देते हैं। And all categories together constituted taxonomic hierarchy. और जब सभी कैटेगरीज को आपस में मिला देते हैं, जितने इसमें पार्ट होते हैं या जितने रैंक होते हैं या जितने भी कैटेगरी होते हैं, जब सबको एक साथ मिला देते हैं तो उसे क्या कहते हैं, Texonomic हायरार्की कहते हैं। क्या कहते हैं, Texonomic हायरार्की कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? Each category referred to as a unit of classification in fact represent a rank and is commonly termed as taxon. कह रहा है या तो इन्हें हम लोग क्या कह सकते हैं, एक एक रैंक को टेक्सा कह सकते हैं या टेक्सान कह सकते हैं। क्लियर है? Taxonomic category and hierarchy can be illustrated by an example. कह रहा है इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं या अलग करने का प्रयास करते हैं, सेपरेट करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। Insect represent a group of organism sharing common features like three pair of jointed leg. आपसे देखिए एक प्रश्न पूछा गया है कि यहाँ से इंसेक्ट को कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे, तो इंसेक्ट का जो सबसे बेस जो उसका मेन कैरेक्टर होता है उसके पास थ्री पेयर क्या पाए जाते हैं, जॉइंटेड लेग पाए जाते हैं। जब हम लोग आर्थ्रोपोडा का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो वहाँ पर आएगा थ्री पेयर उसके पास लेग पाए जाते हैं जो जॉइंटेड लेग होते हैं, कंपाउंड आइज पाई जाती हैं, बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक फीचर किसमें आएंगे, जब हम लोग आर्थ्रोपोडा पढ़ेंगे, ठीक है, वहाँ पे फिर पढ़ेंगे मेलपीगियन ट्यूबुल पाई जाती हैं, ठीक है, तो उसमें क्या पाया जाता है, तो वो सब के बारे में हम लोग वहाँ पे डिस्कस करेंगे। कब? जब आर्थ्रोपोडा पढ़ेंगे। आर्थ्रोपोडा में जो भी अलग अलग टॉपिक आएंगी तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके कई कैरेक्टरिस्टिक फीचर दिए होते हैं, जैसे कंपाउंड आई, ज्वाइंटेड लेग का पाया जाना। तो वही कह रहा है जब हम इंसेक्ट की बात करते हैं तो इंसेक्ट में क्या मेन कैरेक्टर क्या है कि इसमें थ्री पेयर ज्वाइंटेड लेग पाए जाते हैं। It means insect are recognizable concrete object which can be classified and thus were given a rank or category. कह रहा है इसी कैरेक्टर के आधार पे हम उसे एक रैंक या एक कैटेगरी में क्लासिफाइड कर सकते हैं। Can you name other such group of organism? क्या आप किसी और दूसरे ग्रुप के बारे में बता सकते हैं? रिमेंबर ग्रुप रिप्रेजेंटेड कैटेगरी, अपने ग्रुप को रिमेंबर करिए, कैटेगरीज बताइए। Category further denoted ranks. Each rank or taxon in fact represent a unit of classification. कह रहा हर एक रैंक या टेक्सान अपने आप को एक यूनिट के रूप में एक्सप्रेस करता है, रिप्रेजेंट करता है। The taxonomic group categories are distinct biological biological entities and not merely morphological aggregate. Taxonomical studies of all known organisms have led to the development of common categories such as kingdom, phylum और डिवीजन। डिवीजन किसके लिए उपयोग किया जाता है? प्लांट के लिए। डिवीजन किसके लिए है? प्लांट के लिए। Class, order, family, genus and species. तो इसके अलग अलग कुछ फीचर हैं। किंगडम है, फाइलम है, और फाइलम को ही डिवीजन कहते हैं। कब? जब प्लांट को डिस्कस करते हैं तो फाइलम को क्या कहा जाता है? डिवीजन कहा जाता है। क्लास है, फिर ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस है, स्पीसीज है। All organism included those in the plant and animal kingdom have species as the lowest category. कह रहा दोनों के लिए स्पीसीज क्या है? लोवेस्ट कैटेगरी है। स्पीसीज क्या है? लोवेस्ट कैटेगरी, याद रखिएगा। Now the question you may ask is how to place an organism in the various category. कह रहा अब एक क्वेश्चन उठता है कि हम कैसे ऑर्गेनिज्म को अलग अलग कैटेगरी में प्लेस करेंगे यानी रखेंगे। The basic requirement is the knowledge of characters of an individual or group of the organism. कह रहा है कि इसमें बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कि उसके कैरेक्टर के बारे में या इंडिविजुअल के ग्रुप के बारे में जानने की। This help in the identifying similarity and dissimilarity. इसके आधार पे हम सिमिलरिटी डिसिमिलरिटी को आइडेंटिफाई करते हैं और ऑर्गेनिज्म का ग्रुप बनाते हुए आगे बढ़ जाते हैं। पहली टॉपिक पे हम लोग आते हैं और पहली टॉपिक हमारी क्या है? स्पीसीज है। पहली टॉपिक क्या है? स्पीसीज है। तो सबसे पहले हम लोग स्पीसीज को डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। स्पीसीज में आ जाते हैं। Taxonomic studies consider a group of individual organism with fundamental similarity as a species. कह रहा है Texonomic स्टडीज अगर हम कर रहे हैं तो इसमें individual organism with fundamental similarity, यानी इसमें फंडामेंटल पूरा जो इसका न्यू होनी चाहिए, पूरी फंडामेंटल सिमिलरिटी होनी चाहिए, उसे हम स्पीसीज कहते हैं। One should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinct morphological difference. कह रहा है कि अगर हम एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म यानी एक स्पीसीज से दूसरे स्पीसीज के बारे में अलग करना चाहते हैं तो मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे भी अलग कर सकते हैं। Let us consider Mangifera indica. हमको कंसीडर करना किसको, मैंगीफेरा इंडिका, सोलेनम ट्यूबेरोसम जिसे पोटैटो का साइंटिफिक नेम है, ये बॉटनिकल नेम है, पेंथरा लियो लायन का जूलॉजिकल नेम है। तो तीन स्पीसीज अलग अलग हमने लिया, एक इंडिका है, एक कौन है यहाँ पे ट्यूबेरोसम है, और तीसरा कौन है लियो है। ये तीन अलग अलग स्पीसीज हैं। All the three name indica, tuberosum and leo represent the specific epithet. कह रहा कि तीनों किसको इस स्पीसीज को शो कर रहे हैं। वाइल द फर्स्ट वर्ड, जो पहला वर्ड है मैंगीफेरा, सोलेनम और पेंथरा आर जेनरा, वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जेनरा के नेम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जब हम लोग बाइनामियल नॉमेनक्लेचर पढ़ रहे थे तो हमने आपसे बताया था कि एनिमल को दो नाम से शो करते हैं, एक उसके जीनस का नाम होता है, एक उसके स्पीसीज का नाम होता है। जीनस का नाम कैसे लिखा जाता है, कैपिटल लेटर से लिखा जाता है, जबकि स्पीसीज का नाम जब लिखा जाता है तो स्मॉल लेटर से ही शुरू किया जाता है। ये सब चीज़ें हमने बाइनामियल नॉमेनक्लेचर इसके फर्स्ट वाले वीडियो में बताया था। और मैंने जो वहाँ पे टीजीटी वाले हमारे मित्र हैं, मैंने कहा था कि आप टीईटी भी देते हैं तो आपको मैंग-, मैंगो का नाम संस्कृत में और उर्दू वाले जो देते हैं उर्दू में आपको बताना है। लेकिन एक ही दो लोगों का कमेंट आया था, किसी का कमेंट नहीं आया था। या तो आपको पता नहीं है या आपने आंसर करना उचित नहीं समझा था, दोनों में से एक ही कंडीशन हो सकती है। और मैंने साथ में एक बात और कही थी कि आपको विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में जानकारी अर्जित करना है, कब शुरू हुआ था, थीम क्या थी 2020 की, 2021 की। आप करते रहेंगे तो सब चीज़ें देखिए कैसे धीरे धीरे याद होती रहेंगी, टेट सुपर टेट इत्यादि में आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। तो बात कर रहे थे यहाँ पे, each genus may have one or more than one species represented different organism but have morphological similarity. For example Panthera has another species, Panthera के और भी स्पीसीज होते हैं जैसे टिग्रिस टाइगर के लिए, सोलेनम के भी और स्पीसीज होते हैं जैसे सोलेनम नाइग्रम, ठीक है, मेलोन मेलोनगेना। Human beings belonging to the species sapiens, human being का जो बिलोंग स्पीसीज होता है किससे बिलोंग करता है, सेपियंस से। Which is group by the genus क्या होता है, होमो, तो ह्यूमन का नाम क्या हो जाएगा, होमो सेपियंस हो जाता है। The scientific name thus the human beings is written up, कैसे लिखा जाएगा, होमो सेपियंस, इस प्रकार से ह्यूमन का साइंटिफिक नेम लिखा जाता है। क्लियर है। अब अगला कौन पढ़ना है, जीनस पढ़ना। अभी आपने जीनस के बारे में डिस्कस कर लिया। Genus comprises a group of related species, कह रहा है जीनस में एक ग्रुप के रिलेटेड स्पीसीज आते हैं, which has more characters is common in the comparison to species of other genera. कह रहा है कि इनके दूसरे जनरा की तुलना में इनके स्पीसीज के कैरेक्टर ज़्यादा सिमिलर होते हैं, ज़्यादा मिलते जुलते होते हैं, कॉमन होते हैं, इसलिए जो होता है इन्हें हम लोग क्या रख देते हैं, जनरा में रख देते हैं। We can say that genera are aggregates of closely related species. कह रहा हम कह सकते हैं कि जनरा क्या है, एग्रीगेट है, कोज, एक मिनट, एक second, sorry, closely related species का क्या है, एक ग्रुप है, ठीक है। For example potato and brinjals are two different species. कह रहा पोटैटो और ब्रिंजल क्या है, दो अलग अलग स्पीसीज हैं। पोटैटो और ब्रिंजल क्या है, दो अलग अलग स्पीसीज हैं। ब्रिंजल मतलब बैगन, पोटैटो मतलब आलू, आप जानते हैं। Are two different species but both belonging to the same genus Solanum. दोनों किस जीनस के अंतर्गत आते हैं, सोलेनम जीनस के अंतर्गत आते हैं। उसी प्रकार से lion Panthera leo, leopards Panthera pardus and तीसरा है Tigris Panthera tigris with several common feature. इन सब में बहुत सारे कॉमन फीचर होते हैं all species of the genus Panthera, और इसी कारण इनका जीनस क्या रखा गया, पेंथरा रखा गया। स्पीसीज इनकी अलग अलग होती है। इनमें पेंथरा का मतलब होता है तेज भागने वाला, और ये तीनों तेज भागने वाले होते हैं, यानी कार्निवोरस होते हैं, शार्प होते हैं, तो बहुत तेज चलने वाले होते हैं। इस कारण इन लोगों का नाम क्या रखा गया, पेंथरा। एक बाइक आती थी पहले पेंथरा, ठीक है, तो क्यों रखा गया था उसका नाम, क्योंकि बहुत तेज भागती थी। तो तीनों के अंदर एक फीचर है, बहुत तेज भागने वाले हैं, पेंथरा पर, चाहे लियो हो, पेंथरा पार्डिस हो, पर्डस हो, चाहे पेंथरा टिग्रिस हो, सभी तेज भागने वाले एनिमल की कैटेगरी में आते हैं। This genus differs from another genus Felis which include cat. कह रहा है ये दूसरे जीनस से अलग है जिसका जीनस का नाम क्या है, फेलिस है, और फेलिस में कौन आता है, कैट, यानी कैट के जीनस का नाम क्या है, फेलिस है, ठीक है। फेलिस डोमेस्टिका कहते हैं, कैट का नाम हो जाता है फेलिस डोमेस्टिका। क्लियर है, आगे बढ़ जाए तो आगे बढ़ते हैं, एक सेकेंड, हाँ चलिए नेक्स्ट है आपका फैमिली। द नेक्स्ट कैटेगरी, और जो नेक्स्ट कैटेगरी नीचे से हम लोग आ रहे हैं, नीचे से जब जाते हैं नेक्स्ट कैटेगरी क्या हो जाती है, family has a group of related genera. यहाँ पे रिलेटेड जनरा के ग्रुप आ जाते हैं with still less number of similarity as compare to genus and species. कह रहा है यहाँ पे भी जीनस और स्पीसीज की तुलना में सिमिलरिटी देखी जाती है। Families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive feature. कह रहा है यहाँ पे वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर के आधार पे फैमिली को प्लांट स्पीसीज में आइडेंटिफाई किया जाता है। Among plant of among plant for example three different genera Solanum, Petunia and Datura are placed in the family Solanaceae. कह रहा तीन अलग अलग प्लांट हैं, कौन कौन से? अच्छा, आपको कई फैमिली के बारे में आपके कोर्स में दिया गया, आपको पढ़ना है कई फैमिली, ठीक है। कह रहा सोलेनम, पिटूनिया एंड धतूरा को एक ही फैमिली में रखा गया, क्या नाम है? सोलेनेसी में। एमंग एनिमल की अगर बात करें, for example genus Panthera comprising layer lion, tiger, leopard, तीनों किसके अंतर्गत? जीनस पेंथरा में आते हैं। Is put Along with genus Felis यानी कैट, फैमिली फेलिडी। कह रहा इन सबको एक फैमिली बना दी गई, फेलिडी फैमिली बना करके पेंथरा को भी और इसको कैट को भी सबको एक ही साथ रख दिया गया। यानी फैमिली के बेसिस पे देख दिया जाए तो कैट, टाइगर, लायन और लेपर्ड ये तीनों एक हो जाती हैं। जैसे फैमिली कैटेगरी पाएंगे तो ये सब क्या हो जाएंगे, एक हो जाएंगे। और फेलिडी फैमिली में किसको रख दिया जाएगा, पेंथरा को भी, टाइगर को भी, लियो को भी। इस तरह से याद करेंगे तो याद हो जाएगा। पेंथरा जो फेलिडी फैमिली होती है इसमें कैट आती है। फेलिडी का जो जीनस होता है कौन होता है, कैट का जीनस जो होता है क्या होता है, फेलिस होता है। फेलिडी इसकी फैमिली हो गई। उसी प्रकार से लेपर्ड का या इसका टाइगर का, लायन का जो फैमिली होगी क्या होगी, जल्दी बता दीजिए, जो फैमिली होगी क्या होगी, फेलिडी होगी। क्लियर है। Similarly if you observe the feature of cat and dog you will find that some similarity and some difference as well. कह रहा कि अगर आप कैट और डॉग को अगर आप मेजर करेंगे तो आप देखेंगे कुछ उसमें कॉमन मिलता है, कुछ क्या मिलता है, डिफरेंस पाए जाते हैं, यानी डिफरेंस होते हैं। They are separately into two family, इन्हें दोनों को अलग अलग दो फैमिली में रखा गया, फेलिडी और कैनिडी। यानी कैट किसके साथ है, टाइगर के साथ, लायन के साथ, लेपर्ड के साथ किसमें है, फैमिली फेलिडी में। और कुत्ता किसमें है, कुत्ता किसमें है, कैनिडी फैमिली में। किसको रखा गया, डॉग को। डॉग को कहाँ रखा गया, कैनिडी फैमिली में। क्लियर है, अलग फैमिली बना दी गई। अब ऑर्डर पे आ जाते हैं। You have seen earlier that categories like species, genus and family are based on the number of similar character. Generally order and other higher taxonomic categories are identified based on the aggregate of the character. Order being a highly higher category is a assemblage of family which, कह रहा है यहाँ पे हम फैमिली के कैरेक्टर को ऐड करने का प्रयास करेंगे। द सिमिलर, अब यहाँ देखते हैं, the similar characters as less in number as compare to different genera including of the family. Plant family like Convolvulaceae, Solanaceae are included into the order Polin, Polemoniales mainly based on the floral character. Floral character के आधार पे इन अलग-अलग फैमिली को एक ऑर्डर में रख दिया गया है। ठीक है, वहीं पे एनिमल की बात करें, the animal order Carnivora, Carnivora एक ऑर्डर बनाया गया। कार्निवोरा मतलब जो मीट खाने वाले एनिमल होते हैं। इंक्लूडेड दोनों फैमिली को यहाँ पे इंक्लूड कर दिया, फेलिडी और कैनिडी को कार्निवोरा फैमिली में रख दिया गया है। क्लियर है। क्लास की बात करते हैं। This category included related order, यहाँ पे दो रिलेटेड ऑर्डर वाले कैटेगरीज को रख दिया जाता है। For example order primate comprises monkey, कह रहा प्राइमेट के अंदर जिनके अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है उनमें कौन कौन से आते हैं, मंकी होता है, गोरिल्ला होता है, गिब्बन होते हैं। ठीक है, और मैमेलिया में कौन आ जाता है, प्राइमेट में ह्यूमन बीन आ जाएगा, और यहाँ कौन आ जाएगा, ह्यूमन बीन आ जाएगा। इन सबको कहाँ पर रख दिया गया, Mammalia along with the Carnivora that included animal like tiger, cat और डॉग। क्लास कह रहा है कि इन लोगों को कहाँ पर रख दिया गया? हाँ, tiger, cat, dog, buffalo, cow, ये सब कौन है? नॉन प्राइमेट हैं। तो इन सबको कहाँ पर रख दिया गया? एक क्लास बना दिया गया। कौन सा क्लास बनाया गया? एक क्लास बना दिया गया। क्लास का नाम क्या है? मैमेलिया। मैमेलिया क्लास के अंतर्गत जितने भी एनिमल ऐसे हैं जो मिल्क सिक्रीशन करते हैं, सभी मिल्क सिक्रीशन करने वाले को कहाँ पर रख दिया गया? मैमेलिया के अंतर्गत। हालांकि मैमेल इसमें दो हो जाते हैं, एक हो जाता है प्राइमेट और एक हो जाता है नॉन प्राइमेट। प्राइमेट किसे कहते हैं? प्राइमेटा उसे कहते हैं जो लोग जिनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल फ्लो होती है, चाहे मंकी हो, ह्यूमन बीइंग हो, गोरिल्ला हो, गिब्बन हो, इन सब में मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है, इसलिए इनको कहाँ रख दिया जाता है? प्राइमेट में। और जिनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं चलती लेकिन प्लेसेंटल एनिमल होते हैं, यानी बच्चे पैदा करते हैं, बच्चा माँ के पेट से, यूट्रस से, प्लेसेंटा से जुड़ा होता है। यूट्रस और बच्चे के नाभि के बीच में एक जंक्शन होता है जिसे क्या कहा जाता है? प्लेसेंटा कहते हैं। प्लेसेंटा से जुड़ा होता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे क्या कहते हैं? जल्दी बताइए। नॉन प्राइमेट कहते हैं, ठीक है। तो इन सबको किस में रख दिया गया? क्लास मैमेलिया में, यानी दूध देने वाले जितने भी एनिमल हैं मैमेलिया में आ गए हैं। फाइलम की बात करें, फाइलम में आ जाएंगे। Class comprises animal like fish. कह रहा का अलग अलग क्लास को ऐसे जोड़ दिया गया, जैसे कि फिश का एक क्लास बन गया, एम्फीबिया का एक क्लास बन गया, रेप्टिलिया का एक क्लास बन गया, बर्ड्स का एक क्लास बन गया, एमंग टू द मैमेलिया का एक क्लास बन गया, और सबकी क्लास को बना करके एक ग्रुप में रख दिया गया जिसका नाम क्या हो गया? फाइलम कहते हैं, ठीक है। All these based on the common features like presence in notochord and dorsal hollow neural system. कह रहा है नोटोकार्ड के पाए जाने के आधार पे और न्यूरल सिस्टम के पाए जाने के आधार पे इनको रख दिया गया था। Are included in the phylum Chordata. इनको किस फाइलम में रख दिया गया? फाइलम कार्डेटा में। और जो छोटे एनिमल हैं, जो नॉन, जिसमें नोटोकार्ड नहीं पाया जाता, उन्हें किस में रख दिया जाता है? फाइलम नॉन कार्डेट में, ठीक है। इन केस ऑफ प्लांट, अगर प्लांट होगा, classes with a few similar characteristics are assigned to the higher category called division. Classes को यहाँ पे किस में रखा जाता है? डिवीजन में रखा जाता है। लास्ट में कौन आ जाता है? Kingdom. All animal belonging to the various phyla are assigned to the highest category called animal kingdom. सबसे हायर कैटेगरी जो होता है वो किंगडम होता है, और सभी एनिमल को कहाँ रख दिया जाता है? किंगडम एनिमेलिया में, जबकि सभी प्लांट को कहाँ रख दिया जाता है? किंगडम प्लांटी में रख दिया जाता है। क्लियर है? तो इतना तो आप समझ ही जाएंगे, बुक पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे आपको एक को दिया गया है, तो इसको देख लेते हैं क्या दिया गया है। कॉमन नाम दिया गया, बायोलॉजिकल नाम दिए गए हैं, जीनस दिया गया, फैमिली, आर्डर, क्लास और फाइलम दिया गया है, ठीक है। ये आपका एच डब्ल्यू है, आपको क्या करना है? लर्न करना है और राइट करना है, चाहे जैसे आपको इसको पूरा लर्न कर लेना है, आपसे एक भी यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए।
मैन का जो साइंटिफिक नेम होता है, मैन का क्या होता है, होमोसेपियंस होता है। जीनस क्या होता है, होमो होता है। फैमिली क्या होती है, होमिनिडी होती है। ऑर्डर क्या होता है, प्राइमेटा होता है। क्लास क्या होता है, मैमेलिया होता है। और डिवीजन क्या होता है, यानी फाइलम क्या होता है, इसका कार्डेटा होता है। अब कार्डेटा का मतलब क्या हुआ कि इसके अंदर नोटोकार्ड पाई जाती हैं, ठीक है, तो एक कार्डेटा हो गया, ठीक। मैमेलिया ये अपने बच्चे को दूध पिलाता है, मैमेलिया हो गया। प्राइमेट इसमें जो फीमेल होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है। होमिनिडी एक किसमें है, होमिनिडी फैमिली में आता है, ठीक है। होमो इसका जीनस और स्पीसीज क्या हो गई इसकी, सेपियंस हो गई, सेपियंस तो हो गए, ठीक। इसके बाद हाउस फ्लाई म्यूस्का डोमेस्टिका आपके कोर्स में रखा गया, इसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ेंगे। टीजीटी वाले जो हमारे मित्र हैं और पीजीटी वाले, तो इनको तो हम लोग डिटेल पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले हम बात करें म्यूस्का डोमेस्टिका यानी हाउस फ्लाई जो घर की मक्खी होती है। म्यूस्का इसका जीनस नाम है, डोमेस्टिका इसका घर का नाम मतलब स्पीसीज का नाम है। म्यूसिडी इसकी फैमिली है, डिप्टेरा इसका ऑर्डर है, क्लास इंसेक्टा है और आर्थ्रोपोडा इसका क्या है, फाइलम है। उसी प्रकार से मैंगो का मैंगीफेरा क्या है, इसका मैंगीफेरा इंडिका इसका साइंटिफिक नेम है या बायोलॉजिकल नेम है, ठीक है। उसका जीनस क्या है, मैंगीफेरा है। स्पीसीज क्या हो जाएगी, इंडिका हो जाएगी। फैमिली क्या होगी, एनारकार्डेसी है, ठीक है। उसके बाद स्पेंडेल्स है इसका ऑर्डर है, डाई कार्टिलिडन इसका क्लास है। डाई कार्टिलिडन मतलब दो दाल पाई जाती है और एंजियोस्पर्मी मतलब फ्लावरिंग प्लांट है, तो यह इसका डिवीजन हो जाएगा। व्हीट का ट्रिटिकम एस्टिवम इसका क्या है, तो नाम होता है, साइंटिफिक नेम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम। ट्रिटिकम इसका क्या है, जल्दी बताइए, ट्रिटिकम जीनस है। पोएसी इसकी क्या है, फैमिली है। ऑर्डर क्या है, पोलेस, पोलेस इसका ऑर्डर है। क्लास क्या है, मोनोकॉटिलिडन, इसमें एक दाल पाई जाती है। एंजियोस्पर्मी यानी डिवीजन क्या होता है, एंजियोस्पर्मी यानी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं। टेक्सोनॉमिक एड्स है, हर्बेरियम है और नेक्स्ट वीडियो के लिए बायोलॉजिकल गार्डन है, म्यूजियम है। आई होप कि कल ये आपका एक क्लास पूरा हो जाएगा कि ये उसके बाद समरी है, समरी को भी कल के वाले वीडियो में हम लोग ऐड करेंगे और कल वाले वीडियो में हमारा कोर्स पूरा हो जाएगा। तो फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, कल के लिए तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जय हिंद।